देश की विभिन्न मंडियों में नरम और कपास की आवक में प्रतिदिन बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। पहले शुरुआती दिनों में तो बारिश होने की वजह से मंडियों में गीली कपास पहुंच रही थी, जिस वजह से किसानों को कपास के भाव कम मिल रहे थे। हालांकि अब बरसात नहीं होने की वजह से मंडियों में माल सूखा पहुंच रहा है, जिससे किसानों को भाव भी अच्छा दिया जा रहा है। पिछले दिनों के मुकाबले कपास के भाव में 1500 से 1600 रुपये प्रति क्विंटल बढ़ोतरी हुई है। इस वर्ष कपास का रकबा काफी कम है, क्योंकि पिछले साल गुलाबी सुंडी के प्रकोप से काफी किसान प्रभावित हुए थे, जिस वजह से किसानों ने इस वर्ष गुलाबी सुंडी के डर कॉटन की बुवाई काफी कम की है। इन सब आंकड़ों को देखते हुए माना ये जा रहा है कि इस साल कॉटन के उत्पादन में बाहरी गिरावट की संभावना है। वही सबसे ज्यादा कॉटन उत्पादन करने वाले देशों में बेमौसम बरसात की वजह से कपास की फसल में काफी नुकसान हुआ, जिसका उत्पादन पर गहरा असर पड़ेगा। जैसे जैसे किसान अपनी कपास की फसल निकल रहे हैं, इस तरह साथ की साथ मंडी में अपनी नरमा की फसल बेचने आ रहे हैं। Bureau report, market times TV.